ये है जो दो फर्टिलाइज़र मैंने इसमें डाला है और उसके बाद इसमें फ्लावरिंग आप देख सकते हो कितने अच्छे, ये रात के आठ बजे का क्लिप है जो हमने बनाया था और उसके बाद थोड़ा सा स्प्रे किया है। Hello everyone, welcome to nature wala garden lovers. आज की इस video में मैं आपको Parijat, जिसको हरसिंगार बोलते हैं, उसमें फ्लावर लाने के लिए क्या तरीका अपनाना चाहिए, क्या फर्टिलाइज़र देना है और कौन सी स्प्रे आपको करनी है जिससे पत्तियों से भी ज़्यादा फूल आपको देखने को मिलेगा। अभी आप देख सकते हो कितनी कलियां इसमें बननी शुरू हो चुकी है, ऊपर भी है हर एक ब्रांच में, और इसमें तो भाई साहब पूरा भरा हुआ है, इससे भी ज़्यादा भरा हुआ मैं बताऊंगा क्या ट्रीटमेंट लेना है, कैसे मेंटेन करना है, इस video में आपको बता दूंगा। बस video को यही करना है कंप्लीट देखना, क्योंकि लास्ट में मैंने स्प्रे करने के लिए बताया और वो स्प्रे करने के बिना अगर स्प्रे आप ठीक से नहीं करते हो तो उसमें ज़्यादा बर्ड्स नहीं आएंगे, एक दो फूल आ सकते हैं। ओके, इसलिए मेक श्योर कि आपको पूरा video देखना है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि Parijat के फ्लावरिंग का टाइम क्या होता है। तो अगर जैसे बरसात शुरू हो जाए, बरसात शुरू होने लगते हैं तो इसमें फ्लावरिंग लगना शुरू हो जाता है। अभी ये बहुत अच्छा टाइम है, जैसे जून के टाइम में अगर आप इसमें वो काम कर दो तो फूल लग जाएंगे इस तरीके से, क्योंकि हम नर्सरीज में जाते हैं देखते हैं वहाँ पर सब में ऑलमोस्ट कलियाँ बनना शुरू हो चुकी है। ये बहुत सही समय है आपके Parijat के plant को फर्टिलाइज़ करने के लिए और इसको ट्रीटमेंट करने के लिए। और एक बात आपको और ध्यान रखना है, इसकी पाँच से छः घंटे की डायरेक्ट सनलाइट चाहिए जो आपको देना ही होगा। वो नहीं देंगे तो फंगस लगेगा और उसमें फूल नहीं आएंगे। इस तरीके से देखिए नीचे पत्ते हैं लेकिन ऊपर पूरा फूल है। अगला बात जो आपको ध्यान रखना है कि इसकी मिट्टी जो है हमेशा ड्राई नहीं रहनी चाहिए, मतलब ड्राई होने से पहले आपको पानी दे देना है, क्योंकि वाटरिंग भी बहुत बड़ा मैटर करता है plant के लिए। यानी कि ड्राई हो और पानी आप दे दीजिए और ज़्यादा गीला भी नहीं रखना है। तो ये कुछ बातें हैं जो नॉर्मल मेंटेनेंस आपको ध्यान रखना है। ओके, लेकिन आप जानते हो कि Parijat का plant जो है लकीएस्ट plant में आते हैं, बहुत लकी plant होता है। तो अगर इसके फ्लावर खिल जाए तो इसके ज़्यादातर फ्लावर जो है ज़मीन में अच्छे आते हैं, लेकिन छोटे से गमले में भी फ्लावर लाया जा सकता है। कुछ फर्टिलाइज़र है जो हेवी फर्टिलाइज़र आपको देना है। तो इसमें आप देख लीजिए कितनी ज़्यादा कली बनी है, पूरे ब्रांच पहले तो बुशी है, भरा हुआ plant है, और वही कारण है कि जिसके कारण इसमें फूल लगे हैं। सॉइल मिक्स की बात कर लेते हैं तो अगर आपके पास गोबर हो या वर्मी कंपोस्ट और गार्डन सॉइल, बस इतना ही मिला के आपको लगाना है, कोई भी नया चीज़ नहीं करना है। इसका रिपोर्टिंग प्रोसेस मैंने आपको शेयर कर दिया है, तो आप चेक कर सकते हो प्लेलिस्ट, वहाँ Parijat की रिपोर्टिंग मैंने डाला है। तो उस तरीके से आपको रिपोर्टिंग कर लेना है और प्रूनिंग करने के बाद जब नया ब्रांच आने लगे तब ये सब ट्रीटमेंट शुरू करना है। लेकिन जैसे रिपोर्टिंग कर लिए उसके बाद उसकी कटिंग करनी है, और कटिंग करने के बाद न्यू ब्रांच न्यू ग्रोथ आपको दिखेगा, उसके बाद वो फर्टिलाइज़र डालना है। तो चलिए मैं बता देता हूँ कि उसकी मिट्टी कैसे तैयार करनी है। तो आपने जैसे मान लिया कि प्लेन गार्डन सॉइल ले लिया और उसमें थोड़ी सी गोबर मिल जाए तो या कंपोस्ट मिल जाए तो वो डाल देना है। उसके बाद देखिए पत्ते में भी स्प्रे किया हुआ है, कभी-कभी स्प्रे दिखता होगा आपको, वाइट वाइट दिख रहे हैं। ये सारा जो है स्प्रे होता रहता है, इसके कारण ही ज़्यादा बर्ड्स बनते हैं इसमें। मैं तो बोलूँगा पहले आप रिपोर्टिंग का वो वीडियो देख लीजिएगा ये वीडियो ख़त्म करने के बाद, ताकि आप अभी अभी जस्ट जून में ही उसको रिपोर्ट कर लो और रिपोर्ट करने के दो तीन दिन बाद उसकी कटिंग कर लो, न्यू ग्रोथ आ जाए। उसके बाद ये वाला खाद जैसे इसमें हमने लिया है एन पी के उन्नीस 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 और डी ए पी, ये दो फर्टिलाइज़र हमने लिया है और ये बहुत गजब सा रिजल्ट हमको दिखेगा और बड़े बड़े नर्सरी में दिखता है। जब ग्रोथ कुछ इस तरीक़ा से आ जाए, देखिए छोटे छोटे ग्रोथ, छोटे छोटे पत्ते आ रहे हैं कटिंग करने के बाद, करीब पंद्रह दिन बाद ऐसा ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा। तो प्रूनिंग के बाद ऐसे ग्रोथ आए, उसके बाद ये खाद जो है इसको हम जस्ट मिट्टी में ऐसे ही डाल देंगे। ये चीज़ आपको करना है रात में, रात को ऐसे ही डाल देना है। मैं रिजल्ट आपको दिखाया था, रिजल्ट और भी दिखाऊंगा कि रात में ब्लूम होता है कितना अच्छा। एक्चुअली ये दिन भर कली बनना शुरू रहता है, रात को ब्लूम होते हैं और सुबह निकल भी जाते हैं, इसका फ्लावर झरने लगता है। अगर बड़े फूल है, ज़्यादा प्लांट है, ज़्यादा प्लांट मतलब बड़ा है तो उसमें फूल आपको दिन में भी एक दो दिखेगा, लेकिन रात को ही ब्लूम होता है। चलिए फर्टिलाइज़र हमने डाल दिया, रात को डाला है और उसके बाद इस ग्रोथ में थोड़ी सी तेज़ी आएगी और उसके बाद एक चीज़ है जो आपको स्प्रे करना है, आपको एन पी के स्प्रे नहीं करना है, एक चीज़ है जो स्प्रे अलग चीज़ करना है। तो पहले मैं डब्बे में पानी भरता हूँ, एक लीटर पानी मैं ले लेता हूँ। एक लीटर आपकी मर्जी है, एक प्लांट है तो कम लेते हैं, आधा लीटर को तैयार कर सकते हो। हमने साढ़े सात सौ एम एल तक पानी लिया है और उसमें, उसमें हम डालने वाले हैं क्या, Epsom salt. Yes, Epsom salt बहुत अच्छा बर्ड्स को बढ़ाने में मदद करता है। तो इप्सम साल्ट हम कितना ले रहे हैं, एक चम्मच के करीब ले रहे हैं। ज़्यादा मैं बताया था आपको इप्सम साल्ट जो यूज़ करना है तो ज़्यादा नहीं यूज़ करना था, ये मैं वीडियो बना के बता दिया है। हमने डाल दिया है एक चम्मच। अब इसको अच्छे से इस पर स्प्रे कर देंगे, भरपूर मात्रा में स्प्रे कर देना है एकदम, मतलब ऐसा नहीं कि कंजूसी नहीं करना है, क्योंकि हमने एक चम्मच ही डाला है एक लीटर में साढ़े सात सौ एम एल में, तो आपको अच्छे से स्प्रे कर देना है। और ये चीज़ भी आपको करना है शाम के टाइम में, शाम के टाइम में जब मीठी धूप हो जाए तब। उसके बाद सुबह सुबह आपको एकदम फ्रेश हो जाएगा पत्ते, और इस तरीके से स्प्रे करने के बाद आपके पत्ते में भी ग्रोथ आएंगे और पत्ते भी कलर में आ जाएंगे, जैसे नर्सरी में पीले पीले फिल्टर लगा वाला प्लांट दिखता है वैसा हो जाएगा। ओके, तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अब आप ये रिजल्ट देख सकते हो कि इस तरीका से आपके फ्लावर भी ब्लूम होंगे। तो आज के इस video में इतना ही। वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर करेंगे और कमेंट बताएंगे कि वीडियो आपको कैसा लगा। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।